दोस्तों बहुत बहुत स्वागत। पढ़ाई के बाद में एक दोराहा आता है जहां हमें चयन करना होता है कि हम किस तरफ जाएं। वैसे तो पढ़ाई में भी बहुत सारे क्रॉस रोड्स आते हैं, लेकिन जब हम एक ख़ास स्तर पर, एक लेवल पर पहुंच जाते हैं, जैसे कि मैं कहूं कि बारहवीं, तो उसके बाद में हमें सोचना पड़ता है कि हम कहाँ जाएं। और जो साइंस के विद्यार्थी हैं, ख़ास करके मैथमेटिक्स के, और जो इंजीनियरिंग के क्षेत्र में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए बहुत सारी चुनौतियाँ सामने खड़ी होती है। सीधा उत्तर तो ये होता है कि भाई इंजीनियरिंग करनी है, लेकिन उसके बाद बहुत सारे उत्तर ढूंढने पड़ते हैं हमें कि भाई इंजीनियरिंग अगर करनी है तो किस क्षेत्र में, किस फील्ड में करनी है, फिर स्कोप किस तरह का है। और एक अब नया एक शब्द जुड़ गया है पिछले कुछ वर्षों से कि भाई पैकेज वगैरह किस तरह के हैं। तो शिक्षा रोज़गारोन्मुखी हो गई है, जो कि एक अच्छी बात है, लेकिन शिक्षा अपने उद्देश्य से कितनी इधर उधर हुई है या उसी पे चल रही है। और अब इंजीनियरिंग जो करना चाहते हैं उनके लिए स्कोप कैसा है, ज़माना बिल्कुल चेंज हो हो रहा है और अब तकनीक का दखल हमारे जीवन में बिल्कुल मैं कहूँगा कि हमारे बेडरूम तक तो पहुँच ही गया है, यानी हमारे हर स्तर पर तकनीक अब विद्यमान रहती है। तो किस तरह से हम अपने रोज़गार और पढ़ाई को जोड़ के रख सकते हैं, इस पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ ख़ास मेहमान के तौर पर स्टूडियो में अमित अग्रवाल जी हैं, जो जाना पहचाना नाम है उदयपुर में शिक्षा और मैं कहूँ ख़ास करके तकनीकी शिक्षा के मामले में। आप एक निजी संस्थान के निदेशक हैं और स्वयं अध्ययन से आप इंजीनियर हैं। आपने बीई मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई मैनचेस्टर विश्वविद्यालय यूनाइटेड किंगडम से, इंग्लैंड से आपने पूरी की। उसके बाद आपने प्रबंधन का कोर्स भी किया है, मैनेजमेंट का। तो बहुत बहुत स्वागत करेंगे हम और पूछेंगे इनसे तमाम वो सवाल जो मैं आपसे अभी बता रहा था कि किस तरह से हम अपने अध्ययन को रोज़गार से जोड़ सकते हैं, इंजीनियरिंग में अब क्या स्कोप है। अमित जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका आने के लिए, बहुत स्वागत आपका।
नमस्कार संजय जी, बहुत बहुत आभार आपका, आपने मेरे को ये मौका दिया कि मैं आपके सामने आके कुछ बोल सकूं।
जी।
जैसा कि आपने प्रश्न डाला इंजीनियरिंग के बारे में, तो मैं कहूँगा कि अ, मैं ज़्यादातर फोकस मेरा इंजीनियरिंग के ऊपर ही रहेगा as a career choice, because मैं खुद एक इंजीनियर हूँ, तो वो चीज़ें इनबिल्ट आती हैं। तो हम आज की डेट में इंजीनियरिंग से घिरे हुए हैं। आप, आपने भी आपके परिचय के अंदर ये चीज़ बोली और मैं उसको आगे कंटिन्यू करना चाहूँगा कि आप अगर आपके आजू बाजू कहीं भी देखेंगे तो आप कभी भी इंजीनियरिंग को छोड़ नहीं सकते। गाड़ी, मोबाइल, पंखा, लाइट, एसी, छोटी से छोटी चीज़ और बड़ी से बड़ी चीज़ इंजीनियरिंग से ही गवर्नड है। और ये सारी चीज़ें अल्टीमेटली एक इंजीनियरिंग की ब्रांचेस के रूप में कन्वर्ट हो जाती हैं। जैसे अगर आप लाइट की बात करें तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग अपने आप के अंदर एक बहुत वास्ट फील्ड है जिसकी हमारे देश को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमारे देश के अंदर अधिकांश एरिया के अंदर अभी भी लाइटों की समस्या है, तो एक आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के द्वारा आप इस समस्या को दूर कर सकते हैं। सोलर इंजीनियरिंग, सोलर जो रेज को यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है, उसके अंदर बहुत अच्छा योगदान आ सकता है। इवन हाइब्रिड कार्स का कंसेप्ट इंडिया के अंदर अब आने वाला है, बाकी देशों के अंदर कई जगह चालू भी हो चुकी हैं। वहाँ पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का अपना एक बहुत बड़ा यूज़ रह गया। इसी के साथ में हम अगर देखते हैं कि बिना एसी बिना पंखे के तो हम रह ही नहीं सकते हैं। सर्दियों के टाइम पे बिना हीटर के नहीं रह सकते तो यहाँ पे आपकी मैकेनिकल इंजीनियरिंग इन्वॉल्वमेंट हो जाती है। आप किसी भी तरह की मोटर बोलें, किसी भी तरह के आप मैकेनिकल इक्विपमेंट जहाँ पर भी एनर्जी का यूज़ हो रहा है, वहाँ मैकेनिकल इंजीनियरिंग काम में आ जाती है। आकाशवाणी केंद्र में बैठा हूँ तो इसी इंजीनियरिंग अपने आप के अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल है।
जी। और चूँकि अब एक नया भारत हमारा करवट ले रहा है तो इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत ज़रूरत होगी तो सिविल इंजीनियरिंग के क्षेत्र में भी स्कोप्स खूब हैं, बहुत स्कोप हैं।
कम्युनिकेशन का पार्ट करेंगे। बहुत बहुत अधिक स्कोप है सिविल इंजीनियरिंग के क्षेत्र के अंदर।
जी।
आप एक बहुमंजिला इमारत बनाना अपने आप में एक बहुत कठिनाई का काम है। उसके अंदर बहुत सारी चीज़ों को आपको सोच के चलना पड़ता है कि हवा का प्रेशर कहाँ रहेगा, कितना लोड ज़मीन पे रहेगा, सारी चीज़ें। तो सिविल इंजीनियरिंग का उस क्षेत्र के अंदर अपना ही बहुत बड़ा योगदान है।
जी।
साथ ही साथ जितने भी रोड के डेवलपमेंट हो रहे हैं, गाँवों का निर्माण हो रहा है नया, नए अस्पतालों का निर्माण हो रहा है, एयरपोर्ट्स बन रहे हैं, हर जगह सिविल इंजीनियरिंग मौजूद है अपने आप।
फ्लाई ओवर्स बन रहे हैं। जी। जी, अमित जी, एक चीज़, एक जैसे पहले अगर हमें बहुमंजिला इमारत देखनी होती तो मुंबई जाना पड़ता था कि साहब वहाँ बहुत ऊँची ऊँची इमारतें हैं, लेकिन अब आपको गांव कस्बों में भी आपको मॉल जैसी इमारतें दिख जाएंगी, ऐसे लगेगा जैसे कोई शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है कई सारी। तो ये है कि निर्माण का काम बहुत तेज़ गति से बढ़ा है, इसमें तो कोई शक नहीं है, और उसके लिए हमें क्वालिफाइड इंजीनियर की, सिविल इंजीनियर की आवश्यकता होती है। अब जैसे मैं आपसे जानना चाहूँ कि तकनीक का दखल हर क्षेत्र में है, लेकिन साथ ही लोग ये भी मानते हैं कि जब चलन जो है वो कंप्यूटर साइंस का या IT का है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है वो रूल कर रही है, तो कोई भी विद्यार्थी अगर इंजीनियरिंग के क्षेत्र में जाना चाहता है तो दबाव ये रहता है चारों तरफ से, पेरेंट्स का भी और टीचर्स का भी, और जो मित्र होते हैं वो भी साहब की कौन सी ब्रांच कौन सी पूछने की ज़रूरत नहीं, आपको जवाब मिलेगा सीएस, कंप्यूटर साइंस से पढ़ाई हो रही है। तो ये दिक्कत हो जाती है कि एक बैलेंस वाली जो समस्या है वो हो रही है और बहुत ज़्यादा जोर कंप्यूटर साइंस पे ही हो रहा है, बाकी जो बच्चे दूसरी ब्रांचेज पढ़ रहे हैं वो भी अल्टीमेटली IT sector में ही नौकरी कर रहे हैं।
संजय जी, मैं इसका आंसर थोड़ा सा दूसरे वे में देना चाहूँगा आपको कि कोई भी इक्विपमेंट, कोई भी चीज़ बनती है आज के टाइम पे, एक सिंपल एग्जांपल हम अगर गाड़ी का लेते हैं तो उस गाड़ी के अंदर मैकेनिकल इंजीनियरिंग भी इन्वॉल्व है, इलेक्ट्रिकल भी इन्वॉल्व है, कंप्यूटर भी इन्वॉल्व है। तो ये बोलना कि कोई एक पर्टिकुलर ब्रांच में रुझान ज़्यादा है और वही हमारी कंट्री के अंदर बदलाव लाएगी, वो गलत है। सारी ब्रांचों का एक आपस का मेल जोल है जो आ, किसी भी चीज़ को बना पाता है। हाँ, ये बात सही है कि बच्चों के मन में कंप्यूटर साइंस को लेकर के, IT की फील्ड को लेकर के रुझान ज़्यादा है, पर मैं ये उनको कहना चाहूँगा कि आप अपने इंटरेस्ट की फ़ील्ड में जाइए, अपने पेरेंट्स के और आपके मिलने वालों के प्रेशर की फ़ील्ड मत चूज़ करिए। आपका इंटरेस्ट अगर कोडिंग के अंदर है, आपका इंटरेस्ट अगर इस चीज़ के अंदर है कि कोई चीज़ बनी हुई है और मैं उसके अंदर कंप्यूटर की नॉलेज को यूज़ करके उसके यूज़ को बढ़ा सकता हूँ, तो आप कंप्यूटर इंजीनियरिंग की ब्रांच चूज़ करिए। पर अगर आपका इंटरेस्ट इस चीज़ में आता है कि हाँ इंडिया के अंदर एनर्जी की प्रॉब्लम है, मैं एनर्जी के अंदर कुछ चेंज कर सकता हूँ, तो आप इलेक्ट्रिकल चूज़ करिए, आप मैकेनिकल चूज़ करिए, आप सिविल, ईसी जो कोर ब्रांचेज हैं उन पर आपका मेजर फोकस रखिए।
जी। अमित जी, जो अभियांत्रिकी की पढ़ाई है वो भी अलग अलग स्तरों पर होती है। हमारे यहाँ पर बहुत सारे संस्थान हैं जो अभियांत्रिकी की पढ़ाई करवाते हैं, तकनीक की पढ़ाई करवाते हैं, जिनमें आईआईटी, एनआईटी से लेकर के बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं जो हमारे यहाँ इंजीनियर पैदा करते हैं, निर्माण करते हैं। और मुझे शायद भरोसा ही है, विश्वास है कि भारत के जो इंजीनियर हैं वो पूरे विश्व में सर्वश्रेष्ठ इंजीनियर्स में से एक माने जाते होंगे, क्योंकि जहाँ भी वो जाते हैं अपनी प्रतिभा की वो छाप तो छोड़ते हैं। अब ये है सर कि इंजीनियरिंग की जो पढ़ाई है और प्रतिवर्ष हम हज़ारों की तादाद में इंजीनियर पैदा करते हैं, तो उनका रुझान किस तरह से हो, पढ़ाई के दौरान वो क्या ऐसा करें जिससे उनको रोज़गार चयन करने में आसानी हो। हालाँकि हर इंजीनियरिंग कॉलेज एक मौका उनको देती है, कैंपस इंटरव्यूज़ वगैरह भी होते हैं, प्लेसमेंट्स भी होते हैं, लेकिन इसको इंश्योर करने के लिए कि उसने जो पढ़ाई की है, उसकी जो रुचि है वो कहीं न कहीं उसकी आजीविका से जुड़ जाएगी, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत ना आए, उसके लिए स्टूडेंट को अपने लेवल पर क्या करना पड़ेगा?
सर सबसे पहले तो मैं बोलना चाहूँगा कि हमारा जो देश है, भारत देश, इंडिया जो कंट्री है, ये इसमें इंजीनियरिंग का टैलेंट बहुत अच्छा है बच्चों के अंदर, सबके अंदर।
जी।
और आ, किसी पॉइंट पे आ, आप किसी भी अच्छी कंपनी के अंदर अगर किसी मेजर रोल पे किसी इंसान को देखेंगे तो वो इंडियन ही मिलता है, क्योंकि हम हम लोगों में बहुत अच्छा दिमाग है और काफ़ी इसका हम लोग यूज़ भी करते हैं, चीज़ें डेवलप भी करते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो आ, उसी चीज़ को आगे कंटिन्यू करते हुए आपने बच्चों के प्लेसमेंट्स के बारे में पूछा और उसको व्यवसाय से उनके जीवन से जोड़ने के बारे में सोचा, तो मैं उसमें ये कहना चाहूँगा कि बच्चे जो स्टूडेंट्स इंजीनियरिंग करते हैं उनको फर्स्ट ईयर से ही इंजीनियरिंग के अंदर के जो बेसिक कंसेप्ट्स होते हैं उन पे ध्यान देना चाहिए, ना कर कि चीज़ों को रट कर के आंसर देना चाहिए बुक्स के अंदर। आप कंसेप्ट समझेंगे तो आपके लिए आंसर देना बहुत ईजी हो जाएगा। अगर आपको कंसेप्ट पता है तो आप उस कंसेप्ट को यूज़ करके रिसर्च की फील्ड के अंदर जा सकते हैं। और रिसर्च ही एक चीज़ है जो इंजीनियरिंग के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है। जो चीज़ हो रखी है उसको और बेहतर इंसानों के लिए कैसे बनाया जाए, इंजीनियरिंग का मेन उद्देश्य हमारा वो होना चाहिए। और अगर कोई जो बच्चे इस उद्देश्य को पकड़ लेते हैं उनके जीवन में कभी रोक नहीं लगती है, उनको हर कंपनी ढूंढते हुए लेके आती है और उन्हीं के पीछे भागती है। पर अगर आपने केवल रटना पे और कंसेप्ट को नहीं समझा और केवल आप किसी तरह से आंसर्स को याद करने लग गए तो वो इंजीनियरिंग नहीं है बेसिकली।
जी जी, बिल्कुल। सर, एक चीज़ है कि जैसे अब तकनीक का दखल हमारे जीवन के हर क्षेत्र में है और आपकी पढ़ाई आपकी रुचि के अनुसार भी तय होती है। तो जैसे कोई बच्चा जो है वो साइंस से बीएससी कर रहा है, बायो से ही कर रहा है, वो चाहता है कि भाई मैं जो है बायोलॉजी पढ़ूँ और इसी में कुछ आगे रिसर्च वगैरह करूँ या कोई नौकरी वगैरह ढूंढूँ, लेकिन कहीं ना कहीं वो तकनीक में भी उसकी रुचि है। तो इस तरह के जो युवा हैं, जो विद्यार्थी हैं, वो अलग से भी इसकी पढ़ाई कर सकते हैं। दूसरा ये कि जो इंजीनियरिंग नहीं करना चाहते या किसी वजह से नहीं कर रहे हैं, वो कंप्यूटर या आईटी की या फिर तकनीक की जो पढ़ाई है वो किसी और पाठ्यक्रम के ज़रिए भी कर सकते हैं क्या? क्या इस तरह के पाठ्यक्रम उपलब्ध हैं?
बिल्कुल, अगर हम केवल कंप्यूटर की बात करें तो डेफिनेटली कंप्यूटर के तो बहुत सारे पाठ्यक्रम उपलब्ध हैं मार्केट के अंदर।
जी, जैसे बीसीए, एमसीए वगैरह भी है।
B C M C A courses हैं और hardware, networking, animation, graphics, web web development, इनके बहुत सारे अलग अलग कोर्सेज चलते हैं मार्केट के अंदर।
जी।
तो कंप्यूटर के क्षेत्र में तो आप इंजीनियरिंग के अलावा, अगर कॉलेज में एडमिशन के अलावा भी आप चीज़ों को सीख सकते हैं, समझ सकते हैं और आगे करवा सकते हैं। बाकी जहाँ तक दूसरी ब्रांचों का सवाल आता है, उसके लिए फ़िलहाल मेजर कोर्स ही आपको मेजर इंजीनियरिंग कॉलेज के अंदर एडमिशन लेकर के ही आपको पढ़ाई आगे कंटिन्यू करनी पड़ती है।
जी।
पर अगर आपका, आपकी रुचि है तो इंजीनियरिंग के अंदर भी प्रवेश के बहुत अलग अलग ऑप्शंस रहते हैं। एक आप टेंथ के अंदर भी टेंथ करने के बाद भी आप डिप्लोमा करके इंजीनियर कहला सकते हैं। आपको डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग का सर्टिफिकेट मिलता है उसके इसके अंदर। आप ट्वेल्थ के बाद में बीटेक के अंदर ज्वाइन कर सकते हैं, तो आपको एक, आप एक बीटेक एक डिग्री होल्डर बन जाते हैं। आपने डिप्लोमा किया तो आपके पास में हमारी जो एजुकेशन पॉलिसी है उसके अंदर आपको सेकेंड ईयर लेटरल एंट्री का ऑप्शन मिलता है। डिप्लोमा करने वाले बच्चों को डायरेक्टली सेकेंड ईयर इंजीनियरिंग में एडमिशन मिल सकता है, तो वो एक बहुत अच्छा ऑप्शन है।
जी।
आईआईटी बिल्कुल बिल्कुल।
डिग्री आपके पास में हो सकती है कुछ साल बाद। जी।
एक आईटीआई का बहुत अच्छा ऑप्शन है जो सरकार ने रोज़गार के हिसाब से एजुकेशन पॉलिसी के अंदर लेके आए हैं, आईटीआई कराना, क्योंकि आईटीआई प्रैक्टिकल अप्रोच के अंदर आपको सीधा काम करना सिखाता है, तो वो बहुत अच्छा ऑप्शन है। अंत में एमटेक आता है, तो जिन बच्चों का भी थोड़ा भी आ, अगर इंजीनियरिंग करने के बाद में रिसर्च, इनोवेशन और कुछ डेवलप करने के ऊपर इंटरेस्ट है, उनको डेफिनेटली एमटेक का ऑप्शन लेना चाहिए और उनकी पसंद की ब्रांच के अंदर उनको उनको एमटेक करना चाहिए।
जी, आपने रिसर्च और इनोवेशन की बात कही। ये हम लोग कई बार भूल जाते हैं कि शिक्षा का जो उद्देश्य है वो एक आपके भीतर चिरंतन जिज्ञासा को जन्म देना है, न कि ये कि भाई मुझे ये पढ़ाई की और नौकरी, ये तो ज़रूरी चीज़ है क्योंकि आपको आजीविका चलानी है, लेकिन कहीं न कहीं वो आपके भीतर एक अर्ज होती है, उसको शांत करने का भी काम करती है। तो जैसे आपने जिक्र किया कि इनोवेशन का, इनोवेशन के लिए लालायित बहुत सारे युवा होते हैं। आजकल हम देखते हैं कि बहुत सारे सोशल मीडिया पे आते हैं कि साहब जो बच्चा कोडिंग सीखना चाहता है उसके लिए फ्री कोर्सेज अवेलेबल हैं।
तो इस तरह के जो जिज्ञासु लोग होते हैं वो अपनी जो पढ़ाई है उसको नौकरी से आसानी से जोड़ सकते हैं, ये सलाहियत हमारे यहाँ पे अभी अवेलेबल है या दिक्कतें आती है कुछ? और दूसरा ये कि किस तरह से वो एक अपने भीतर के इनोवेटिव माइंड को ज़िंदा रख सकते हैं, क्योंकि क्या है वो कई बार नौकरी और गृहस्थी की भूल भुलैया में उलझ जाता है। लेकिन आपने इशारा किया कि ये ज़रूरी चीज़ है और शिक्षा का असली उद्देश्य जो है वो आपके भीतर जिज्ञासु मन को जीवित और जागृत रखना है। तो क्या ये इंश्योर किया जा सकता है? सवाल बहुत बड़ा और जटिल है, लेकिन अगर आप उत्तर दे पाएँ, क्योंकि आप बाहर पढ़े हैं, आपने बाहर का एनवायरनमेंट भी देखा है।
सर इसका सर इसका आंसर यही है कि कोई भी इंसान जो भी जीवन व्यतीत कर रहा है वो अपने जीवन में हर पॉइंट में कुछ ना कुछ सीख रहा होता है। भले चाहे आप अपना नॉर्मल रूटीन में आप घर से निकलते हैं, ऑफिस जाते हैं, वापस आते हैं, तो भी आप दिन में कुछ ना कुछ सीखते हैं।
जी।
आप कुछ ना कुछ चीज़ें देखते हैं और आपके मन में कुछ ना कुछ ख्याल आते रहते हैं। आज आप ऑफिस के लिए घर से निकले और घर को कोई गेट बंद करने वाला नहीं था, तो आपके मन में ख्याल आया क्या क्या यार एक रिमोट वाले डिवाइस होती तो बटन दबाता और ये दरवाज़ा अपने आप बंद होता। आपने अपने मन के अंदर एक इनोवेशन को पैदा कर लिया। उसी तरह से आप अपने इनोवेशन को एक किताब में लिख सकते हैं। आपकी छोटी छोटी ज़रूरतें ही इनोवेशन होती हैं एक्चुअली में, जिनको लोग समझते हैं, आगे उस सोच को देखते हैं कि हाँ ये सोच कितनी ज़रूरी है और उसके ऊपर आगे काम क्या रहता है। जैसे अभी कोविड बीमारी जो आई है, इसके कारण सडनली आप देखिए कि टचलेस चीज़ों का डेवलपमेंट हो गया। हमने आज से पहले पैडल से चलने वाले सैनिटाइज़र नहीं देखे थे, ऑटो डिस्पेंसर सोप्स बहुत कम चलते थे मार्केट के अंदर, पर एकदम से जहाँ ज़रूरत आई वहाँ पे चीज़ें बहुत सडनली डेवलप हुई।
जी।
तो मेरा ये आपका जो बिल्कुल बिल्कुल आपने मेरे मुंह की बात छीन ली।
आवश्यकता आविष्कार की जननी है। जी। <laughs>
आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है और आप किसी भी स्टेज पे हो, किसी भी एज के अंदर हो, आप अपने आप को ग्रो कर सकते हैं। आप किताबें पढ़िए, बहुत अच्छी अच्छी बुक्स आ रही हैं, बुक्स पढ़ने से आपका नॉलेज हमेशा बढ़ता रहेगा।
जी। अ, सर एक चीज़ है कि अ, जो नई पीढ़ी है, आप भी जिस पीढ़ी को तैयार कर रहे हैं, आप भी हालांकि नई पीढ़ी हैं, लेकिन चूंकि आप बहुत सारे अ, तकनीकी संस्थान को भी चलाते हैं, देख रहे हैं, तो नई पीढ़ी को तैयार तैयार करने का, निर्मित करने का काम भी कर रहे हैं। ये जो पीढ़ी है, ये उसके एक हाथ में, मतलब गैजेट तो उसके हाथ में रहेगा हमेशा, मोबाइल की शक्ल में ही रहे चाहे, और तकनीक से वो एक ख़ास तरह की उसकी दोस्ती है। वो घर में अपने कमरे में है, अभी कोरोना है तो उसको और ज़्यादा अच्छा मौका मिल गया है। तो जो एक रियलिटी है, बाहर की जो एक दुनिया की वास्तविकता है, क्या ये ख़तरा आप महसूस करते हैं कि हमारी जो नई पीढ़ी है वो ज़िंदगी की जो खुरदरे यथार्थ होते हैं, जो रफ़ चीज़ें होती है, जो महसूस करने की होती है, आप लाइनों में खड़े होते हैं, धक्का मुक्की भी होती है, आपको पेशेंस रखना पड़ता है, ट्रैफिक जैम में जब आप फंस जाते हैं तो चूंकि आपको आदत नहीं है बाहर निकलने की, तो चिल पाँव की जो आवाज़ें होती है वो कहीं ना कहीं आपकी मानसिक शांति को भंग कर देती है। तो क्या ये ख़तरा है कि हमारे जो युवा हैं वो कहीं ना कहीं रियलिटी से उनका कनेक्ट वैसा नहीं है जैसा कि पहले के लोगों का हुआ करता था। ये खतरा है थोड़ा सा।
बिल्कुल आपका कहना सही है कि जो आईटी, कंप्यूटर्स और इन चीज़ों का डेवलपमेंट हुआ है, उससे वास्तविक चीज़ों से हम युवा थोड़ा दूर हो गए हैं। पर आ, मैं कहूँगा सर कि एवोल्यूशन हर जगह आता है। हम मनुष्यों को भी कहते थे कि मनुष्य मनुष्य बनने से पहले बंदर था, तो धीरे धीरे एवोल्यूशन हुआ, आज हम मनुष्य बने और हम मनुष्य बन के आगे और अच्छी ग्रोथ हासिल कर रहे हैं। तो ये टेक्निकल जो एवोल्यूशन चल रहा है ये आने वाले समाज के लिए बहुत ज़रूरी है। इसको हम रोक नहीं सकते, पर हाँ जो बेसिक चीज़ है उसके लिए आ, हम लोगों को हर चीज़ के लिए कंप्यूटर्स पे और इन चीज़ों पे डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए। इसलिए जब मैंने मेरा लास्ट आपके प्रश्न का उत्तर दिया तो मैंने वर्ड यूज़ किया तो बुक्स पढ़िए।
जी।
मैंने आपको ये नहीं बोला कि आप ई बुक्स पढ़िए। तो आप जहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं वहाँ पर आप प्राकृतिक चीज़ों को यूज़ करें ताकि आप प्रकृति के साथ भी जुड़े रहेंगे।
जी जी जी।
पर टेक्नोलॉजी को आप छोड़ नहीं सकते, ये आपके साथ अब बिल्कुल हमेशा आपके साथ ही रहेगी।
जी। जी, यानी आपके कमरे का जो कृत्रिम प्रकाश है उसमें आपको बैठना अच्छा लगता है, तब भी आप बाहर जाके धूप का आनंद दीजिए और धूप का अनुभव कीजिए, वो भी बहुत ज़रूरी है। अब अमित जी, बड़ी अच्छी और सार्थक बातचीत रही। आखिर में चूँकि आपने देश दुनिया देखी है, आप बाहर आपने पढ़ाई भी की है, तो और जिस तरह से एक अभी प्रधानमंत्री जी का कुछ ही दिन पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट पहले से ही चल रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि अभी बहुत ज़्यादा गति पकड़ने वाला है। तो अब जो विकास है हमारा वो बिल्कुल अलग लेवल पे अगर जाएगा तो क्या जाएगा, आप किस तरह से इसको देखते हैं? आप इसको अगर आगे पहले ही देख रहे हैं तो हमें भी आप कुछ समझाएँ कि अब हम किस तरह की दुनिया में प्रवेश करने जा रहे हैं।
आ, सर जो आज के नई एजुकेशन पॉलिसीज़ के हिसाब से जो कॉलेजेस के अंदर पढ़ाई हो रही है और बच्चों को सिखाया जा रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स, ये सब चीज़ें फ्यूचर अब इन्हीं चीज़ों का है। बेसिकली आपको कोई भी चीज़ चाहिए, आप कमांड बोलिए, आपकी वॉइस रिकॉग्नाइज करके वो काम हो जाएगा आपके लिए। बहुत छोटी छोटी डिवाइसेस हर जगह उपलब्ध हैं। इवन जो नॉर्मल हमारे हाथ में पुरानी घड़ियाँ होती थी, वो घड़ियों ने भी अपना जगह चेंज कर ली है। अब आपके हाथ में भी स्मार्ट वॉच आने लग गई है। तो ये चीज़ें फ्यूचर इन्हीं चीज़ों का है और इन चीज़ों के हिसाब से इंजीनियरिंग की पढ़ाई मोल्ड हो चुकी है। मैक्सिमम जितने भी अच्छे अधिकांश कॉलेज हैं सबके अंदर आपको रोबोटिक्स की क्लासेस कंपलसरी हैं, स्कूल्स के अंदर रोबोटिक्स की क्लासेस कंपलसरी हैं। छोटी एज से ही आपको कोडिंग सिखाई जाती है। कॉलेजेस के आने तक अंदर आने तक आपको कैसे माइक्रो प्रोसेसर्स के अंदर कैसे कोडिंग डालनी चाहिए, बहुत ईजीली सिखाई जाती हैं। तो आ, मैं इस चीज़ के अंदर ही कहूँगा कहना चाहूँगा कि टेक्नोलॉजी आगे बहुत अच्छे रूप में आने वाली है। जितना मैंने अभी रिसेंटली पढ़ा था कि दो हज़ार हो सकता है कि नेक्स्ट एक डिकेड के बाद में तो हमारे को हर जगह रोबोट्स ही दिखाई दें आपके होम।
फ़िल्मों में तो हमने देखा है, लेकिन वास्तविकता अगर हो जाएगी तो ये बहुत अच्छी होगी या नहीं होगी, ये फ़िलहाल कहना मुश्किल है थोड़ा सा।
नहीं सर, टेक्नोलॉजी का यूज़ अच्छा ही है, अच्छे के लिए ही है और बस इंसान को इंसान बने रहना चाहिए।
जी, ये हमारे अच्छे के लिए होगा। जी।
टेक्नोलॉजी है वो उसकी मदद के लिए है।
बिल्कुल, ये जी, बिल्कुल आपने ये बहुत बड़ी बात कह दी कि आखिर जो है मनुष्य बने रहना, ये बहुत ज़रूरी है।
बाकी हाँ जी।
तकनीक हमारी सहायता के लिए, मनुष्य को तकनीक में कन्वर्ट नहीं हो जाना है, मनुष्य रोबोट नहीं बन जाए, ये जो खतरा है, ये कहीं न कहीं इस खतरे को हमें दूर करना होगा। तो अमित अग्रवाल सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत धन्यवाद। खूब अच्छी बातचीत हुई हम हमारी, और जो सिर्फ रोज़गार और शिक्षा के दायरे से बहुत आगे चली गई, मुझे लगता है कि हमारे दोस्तों ने खूब पसंद की होगी इस बातचीत को। बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद।
धन्यवाद सर।